तो गाईस really Margartwurf Suzuki first कोही कर रही है कि कुछ pricing क्लाश हो रही है बलेनो के साथ और हो सकता है कि ये कार आपके लिए एक पैटर आपशन हो बलेनों के corporation वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप इस चैनल में नए है तो प्लीज सब्सक्राइब तो और चैनल विकॉज ऐसी इंफोमीटी वीडियो आपके लाते रहते हैं तो गाईज बात करें महरुति शुजुकी फ्रांग्स के वेरियंट्स की तो इस कार में आपको टोटल फाइफ वेरियंट्स देखने को मिलेंगे बात कीजाएं है इंवेरियंट्स के प्राइजिंगे तो इसका बेस मौडल सिगमा आपको प्राइज करेगा 7.46 लाइक स्चलूम वही इसका Delta Model आपको COST करेगा 8.3 Lakh वही अगर आप बात करें इसके Delta Plus model की, तो यह आपको COST करेगा 8.7 Lakh वही इन variants में आपको Automatic Transmission का option मी मिलता है Delta Automatic Transmission आपको COST करेगा 8.8 Lakh वही इसका Delta Plus Automatic Transmission आपको COST करेगा 9.2 Lakh बात करें इसके 1L Turbo Charge Engine की Delta Plus variant के साथ जो आपको cost करेगा 9.7 lakh वहीं बात करें इसके Zeta variant की तो यह आपको cost करेगा 10.55 lakh यहीं पर आपको 6-gaard transmission की option में मिलता है इसके Zeta variant पर जो आपको cost करेगा 12 lakh बात करें इसके Alpha manual variant की वो आपको cost करेगा 11.4 lakh वहीं पर इसका आपको कॉस करेगा 12.9 lakh वहीं ये कार आपको 2 dual tone option के साथ आती है एक manual एक automatic इसका manual dual tone option आपको कॉस करेगा 11.6 lakh और वहीं इसका automatic dual tone option आपको कॉस करेगा 13.12 lakh तो आपको कैसे लगे इस crossover की pricing वैसे तो हम इसकी crossover ही कहेंगे अब बात करते हैं इसके comparison की बलेनो के साथ और हम बताते हैं कि हम इसको क्यों compare कर रहे हैं बलेनो के साथ और अगर आप compare करें बलेनो के साथ इसे तो कौन सा आपके लिए एक better option हो सकता है जैसा आप हमारी screen पे देख रहे होंगे बलेनो और फ्रॉंग्स के वेरियंट में company ने 70-80,000 का रिप्रेंस रखा है फ्रॉंग्स का base model स्टार्ट होता है 7.46 lakh से वहीं बलेनो का base variant स्टार्ट होता है 6.65 lakh से बात की जाए दोनों के base variant के features की तो दोनों के base variant में आपको same features मिलते हैं features में कोई differentiation नहीं रखा गया है same features दोनों कार में offer की जाते हैं फ्रॉंग्स में जो आपको नया मिलेगा वो मिलेगा इसका look जो crossover design के साथ ये car launch की गई है काफी refreshing लग रहा है साथ ही साथ आपको इसमें high ground clearance मिलेगी and एक अच्छी visibility वाकी features wise interior wise car almost same रखी गई है बात की जाए दोनों कार के delta variant की pricing की तो fronks का delta variant आपको price करता है 8.32 lakh वहीं baleno का delta variant आपको cost करता है 7.49 वहीं इसके automatic variant में भी आपको same difference देखने को मिल जाएगा So guys अब देखते हैं कि Maruti की ये दुबारा से कोशिच चो की गई है क्रॉसोवर को market में लाने की ये कितना काम्याब होती है वैसे आप मुझे comment section में बता सकते हैं कि क्या आप बलेनों जैसी hatchback को छोड़के fronks को लेना consider करो के आपको दोनों मेंसे कौन सी कार बेटर लगती है और क्या fronks के look और design के लिए 70-80,000 एक्स्टा पे करना वर्थ इत है इस कार में जो main differentiator होगा वो होगा इसका 1-liter का turbo engine और बहुत ही जल्दी इसके 1-liter turbo engine का review वीडियो हम आपके सामने जरूर लेकर आएंगे पिकास fronks का turbo variant आपके लिए एक अच्छा option हो सकता है तो गाइस इस वीडियो में इतना ही ऐसी और informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम जल्दी ही वापिस आएंगे fronks की डिटेल वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई